अगर मुलायम सिंग करबड होते निता चोर होते तो क्यों मिले मुलायम कांसी राम हवा में उड़ गये जाए इसली राम इसली बोल बच्चन की सरकारी है बोलती कुछ और है करती कुछ और है आज अगर माय वोती रोड पर आ जाए आज अगर अखिलेज भाई रोड पर आ जाए असली मुद्दा तो मेरे दोस्त इबियम है जिस इंसान में घर में चला वो इंसान केस केस ला लेगा उत्तर परदेश केस ला लेगा कि उनकी सर्कारे सिस्टम उनका है तो मैं यही कहना चांगा कि लश्कर भी तुमारा है तुम जूट को सच लिद्धो अख़बार तुमारा है तोड़ो क्या कि कभी एक बार जोड़ो कभी एक बार तोड़ो झाल उम्मश्च्ष फ्रिंगरत मिला चाहता हूं बावा जब बंते हैं जब घर पर वार नहां चला और बावा को हम लोगों डेश दे दिया है जिस इंसान फे घर नहीं चला वो इंसान देश के असला लेगा उत्तर पर देश के असला लेगा सरकार किस की आएगी हमारे युवा अकिलेश जी भी हमारे युवा है बहुत बड़ा फैन हूँ चंद सेखर आजाज जी हमारे फैन है चंद सेखर आजाज जी में हमारे युवा है कहीं न कहीं अखिलेश जी को ओम्रकास राजभर जी को भाई तेश सिंगी को यह जितने भी हमारे यूवा लीडर है अखिलेश भाई सभी का दामन छोड़ दे और एक मसोधा बनाए और सभी भाईयों के हिता अधिकारों की बात करे और यह कोई जो इब्रामरवाद यह दुनियादारी का यह तेल लगाने वाला काम है हमारे ऐसे लोग कभी सत्ता में आ करके बहुजन समाज का भला नहीं कर पाएंगे अखिलेश यादों नेता कैसे हैं अखिलेश यादों नेता बढ़िया है उनको पिता जी के थ्रू लोगों ने पहचान लिया और नहीं यहाँ हमारे घरघर अखिलेश थे मगर हम उनका सुक्र गुजार है संग्राम की जिन्दगी संग्राम जिन्दगी है लड़ना इसे पड़ेगा अजो लड़ नहीं सका है आगे नहीं बढ़ेगा अखिलेश जी बराबर लड़ रहे हैं योगी से बहुत लड़ रहे हैं उनका भी जगए देगे सोसन हो रहा है यादों की एक तरफ से हत्या की जा रही है ब्रामनों की एक तरफ से हत्या की जा रही है बैनों के साथ बलातकार होता है ये जो योगी सरकार है ये छेडने का काम कर दिया है तरह तरह से हमें ये भढ़काने का काम कर रहा है कि आदे ही दर जाओ, आदे हुदर जाओ बाकी मेरे साथ आओ और EBM से मैं चुना जीत लूँ हमें योगी जी को चैलेंज देते है कि इस बार बदलाओ लेकर करेंगे ये उत्तर प्रदेश है ये बिहार नहीं है नए बंगाल है बसरते ये फिल भर देंगे हम जैसा आप चाहेंगे वैसा करेंगे बसरते आवाज जानी चाहिए और हमारे अखिलेश जी हर्दे में बसते हैं बगर कहीं न कहीं अखिलेश अभी बच्चे हैं अखिलेश हैं चंसेकर रामर जी है ये जिदने नवी वक्त हमारे उभर रहे हैं सब कहीं न कहीं यसी OBC के लोग हैं हमारे दिलों पर हैं अगर कोई कहता है कांसी राम का चेला गुरू, तो चेला हम लोग है, हमने उनकी लंगोटीद होई है, हम जानते थे कि कांसी राम क्या है, तो मैं खास करके अपने भीमार्मी के युवा साथियों को यह कहूँगा, कि जोश में खो करके, हमें होस नहीं खोना, एक साथ संगट अपकी बार आजाज सरकार होगी, तो योगी जी को मिलगी बदलाओ करने का मूट है, नहीं उसमें एक मसला है, देखिए, मसला सीधी सी बात यह कि बहुजन समाज के साथ बहुत जुल्म हुआ है, साथ सालों में जगे-जगे मौब लिंचिंग के नाम पे मुसलमानों की हत तो दलितों के साथ भी अत्याचार हो रहा है, दूसरी बात, दलित बहनों की हमारी, जो ऐसी समाज की बहने, उनके जो रेप होते हैं, जिसने मनीशा बालमीक, अभी दिली में किशोरी बालमीक, उन पर कोई नहीं बोलता है, उन पर हिंदुवादी संगटन कोई नहीं बोल योगी जी ने बहुत अच्छे काम कियें, इतने अच्छे काम कियें कि हमारे यह सड़क जो है, कबरिस्तान बनी हूँए, तित्ते गरे गड़े, अच्छा वो तो बताते हैं, हमारी सरकार में गड़े मुक्त सरके हो जाएंगी, सरके बन नहीं है, बताना चाह रहा हूँ, देखिए, उनकी सरकारे सिस्टम उनका है, तो मैं यही कहना चाहूँगा कि लशकर भी तुमारा है, सर्दार तुमारा है, तुम जूट को सचलिकर दोख बार तुमारा है। खेत में बस्वाई परसान करने वाला लोग दिखाते हैं मोदी जी बढ़ियां अभी देखिए इनका एक चैनल पर एबीपी आज तक कर देखाया है कि मोदी जी फिर तचुना जीद रहे हैं योगी फिर तचुना जीद रहे हैं नाम क्या है मैं दूसरी बात कि मैं जो पुड हजार वोट से जादा कर दिया जा रहा है और हमारा ही नहीं यहां पर जो हमाई जमाज में कमझें पचात हजार जो यूबा यहां पर इखटा हुआ हुआ है सभी का मूल है और यही नहीं गाओं का भी मूल है क्योंकि जो गोदी मीडिया है जो मोधी मीडिया है वो सिर्फ जो अजेंडा परस्तुत करती है जो जो का नम सैरी छेत्र का एक सरवे करके और दिखाती है कि अब योगी की सरकार आरही है बोल बच्चन की सरकार है बोल दी कुछ और है करती कुछ और है यह हमारे बाप के समिधान का लिखा हूँ है समिधान हम इसको छीक के रहेंगे बहुत बहुत धन्वाइब बहुत अच्छा लगा और दादा कैसे हैं सर प्लीज सर मैं टाबा से आया हूं से पंद्रा लाग रुपई ले लिए सर प्रजानी का चुनाव जिताने लिए मेरी जमीन एग्रिमेंट होई सर अब पैसा दे रहे सर मैं डीम से भी मिल चुगा हूं लड़वाया था है एश्टीम साब ने मुझे का तुम चुनाव लड़ जाओ चाहे एक भी बोट न पड़े मैं प्रमट पत्त तुम्हें दूगा अच्छा अच्छा में उन्हें ने बोला अप जी जी एम से पई तैसिल से हूं में तो मेरी जमीन एग्रिमेंट होई पैसे थे नहीं मेरे पास देना हुई तो उन्होंने का प्रदान तुम्हें बना दे कि पंद्राभी का खरीद लेना मेरे माबाब अपने घर से निकाल दिया बुझे बहुत दूभी हुँ एश्टकिम साब की आईडियों के लिए मेरे पास किसी ने नहीं सुनी है एडियम साब ने मुखमंत्री जी के यहां मिला और पिर मैंने राजपाल जी को अपनी इमेल आईटी से पैक्स किया सब का गजे मेरे पास कुछ नहीं बोले के मैं जाच कर रहे हैं पांच महीने होगा मेरी कोई सुनवाई नहीं हो रहा है मेरी जमीन जा रहे हैं साथ भी जमीन एग्रिमेंट करा के पैसाथ गया सर मुखमंत्री जी तक आप अपनी बात पहुंचाएं जी सर मुखमंत्री जी को दो बार दिया मैंने एक बार केसा प्रसाद मौर जी मुखमंत्री जी मिले उन्होंने डियम के लिए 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 लि तेरा में मदर करा दूगा में रस्तान गेरी हुआ मेरी जां थेक पर अधिकार के अपर यह वात है अपकी बार भी मार्मी की लोग यूपी में किसकी सरकार देखना चाहते हैं फिर इरादा तो स्टाफ है और ये लोग क्या कहते हैं वो भी आपने देखा आपके इसाब से अपकी बार यूपी में किसकी सरकार होनी चाहिए अपनी राय मुझे नीचे जरूर दीजेगा चलिए मिलते हैं कर नए जिगा पर नए मुद्दे के साथ बने नमाजा देखते है दोस्तों यूपी की धुआधार राजनितिक खबरों के लिए बारत एक सोच को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाईए क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिलकुल और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मताबिक देख पाएंगे चलते हैं जै भीम जै भारत